नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी चीज के सेवन की विधि के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इस एक चीज को हर रोज खाओगे तो आपको कभी नहीं होगी naso me blockage, हार्ट अटैक, बुरा कोलेस्ट्रोल, खून गाढ़ा होने की समस्या, नसों में सूजन, दर्द और ब्लॉकेज। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस चीज, जिस सामग्री की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों methi dana. और दोस्तों, methi dana हमारी सेहत के लिए एक वरदान की तरह काम करता है। आयुर्वेद के मुताबिक मेथी अनेक रोगों की एक दवा है। इनके दाने का प्रयोग मसालों के साथ-साथ बहुत सारी बीमारियों के लिए एक दवा की तरह भी काम करता है। मेथी के दानों में खूब सारे विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं। मेथी के दानों को तड़का लगाने या चूर्ण के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, मेथी आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर सकती है, चाहे वो बड़ी से बीमारी जैसे डायबिटीज, dil ki bimariya, naso me blockage की समस्या हो, या छोटी से छोटी बीमारी पेट के रोग या मोटापे जैसी समस्या हो, या कोई भी छोटी मोटी बीमारी हो। दोस्तों, हर तरह की बीमारी के लिए एक कारगर दवा है। या कोई ऐसी बीमारी हो जैसे पेट के रोग है, उनके कारण हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां जन्म ले लेती हैं, यानी ये methi dana हर तरह की बीमारी में कारगर दवा है। दोस्तों, तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इसमें नुस्खे को बनाने के लिए कौन-कौन सी दो सामग्री चाहिए। वैसे इसमें जो नुस्खा है वो methi dana से रिलेटेड ही है, लेकिन यदि आप इसमें dalchini का प्रयोग भी कर लेंगे तब आपको इससे और भी अधिक फायदा होगा। दोस्तों, आपने क्या करना है, रात भर के लिए एक चम्मच methi dana लेकर एक गिलास पानी में भिगोकर रखा रहने देना है, जैसे कि ये हमने रख दिया। अब आपने इसमें एक टुकड़ा dalchini का भी रख डाल देना है और दोस्तों आपने इसको पूरी रात के लिए ऐसे ही भीगा रहने देना है। दोस्तों, ये हो गया आपका नुस्खा रेडी। अब सुबह खाली पेट आपने इस पानी को भी पी लेना है और इन मेथी दानों को भी चबा चबा कर खा लेना है। दोस्तों, आप इस पानी को उबाल कर भी सेवन कर सकते हैं यदि आपको मोटापे की समस्या है। यदि आप मोटापे को कम करना चाहते हैं तब आप इसमें शहद मिलाकर भी सेवन कर सकते हैं, ऐसे ही, या उबाल कर उसमें शहद मिलाकर भी सेवन कर सकते हैं। दोनों तरीकों में से किसी भी तरीके से सेवन कर सकते हैं। यदि आपको डायबिटीज है तब आपने इस पानी को ऐसे ही पीना है विदाउट शहद, और आपने एक घंटे तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है। दिल की बीमारियों के लिए कोलेस्ट्रोल की आपको समस्या है, बैड कोलेस्ट्रोल को आपको सही करना चाहते हैं तो उसके लिए भी नसों में ब्लॉकेज है, नसों में दर्द है, सूजन है, तो उसके लिए भी आप इस पानी को सुबह खाली पेट सेवन कीजिए। यदि आप इस तरीके से इस पानी का सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके शरीर की बीमारियों का अपने आप ही इलाज होना शुरू हो जाएगा। आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी। जो दोस्तों आपका शरीर छोटे मोटे, जैसे आप बाहर निकले सर्दी में थोड़ा सा बाहर निकले बीमार हो गए, जैसे आप पहले हो जाते थे वो अब नहीं होगा, क्योंकि आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी। आपके शरीर के अंदर रोगों से लड़ने की शक्ति आ जाएगी। आपके शरीर के अंदर ताकत भी आएगी, क्योंकि ये आपके शरीर को मजबूत बनाने का काम करेगा, आपकी हड्डियों की कमजोरी को दूर करेगा, हर तरह के दर्द से आपको छुटकारा दिलाएगा, क्योंकि जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द की भी ये एक कारगर दवा है। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें, नसों की ब्लॉकेज को खोल दें।
dil ki bimariyon ka ilaj करते हैं, हार्ट अटैक और heart blockage जैसी बीमारियों से बचे रहें। दोस्तों, यदि आपको खून गाढ़ा होने की समस्या है तो ये खून को भी पतला करेगा, खून को साफ भी करेगा और जब आपका खून साफ होगा तब आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आ जाएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा। तो दोस्तों, आप इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और इसका प्रयोग कीजिए और अपने शरीर की बीमारियों को बाय बाय कह दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज Like और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे Channel को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।